Hi guys, welcome back to Fact Tech 14। Subscribe कर दीजिए हमारे चैनल को और जो बेल आइकन है उसे दबाइए ताकि जितने भी FACT TECH 14 के नोटिफिकेशन या अपडेट्स हैं वो आपको मिल सके। आज के इस वीडियो में हम Unboxing करने वाले हैं एक mini heat sealer की। तो ये एक छोटा सा heatsealer है या फिर आप इसे portable heat sealer कह सकते हो, जिसे आप यूज़ करके polybags को बहुत अच्छी तरह से सील कर सकते हो। तो ये आपको इस तरह के एक बहुत छोटे से पैकेट में मिलता है क्योंकि इसके अंदर जो प्रोडक्ट है वो भी काफ़ी छोटा है। अगर आप इस वाले इमेज को देखो तो बिल्कुल इसी तरह का प्रोडक्ट आपको इसके अंदर मिलेगा और आप इस वाले प्रोडक्ट को यूज़ करके जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैग्स है उसे सील कर सकते हो। वो क्या क्या है, plastic bags, PVC, poly bag, shrink wrap, foil bags, shopping bags, freezer bags etcetera. यानी बहुत सारे polybags को आप ईजिली इसके द्वारा सील कर सकते हो। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं और इसके अंदर के प्रोडक्ट को देख लेते हैं। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो यह है हमारा mini heat sealer. तो इसका जो कलर है वो है आपका ब्लू को पिंक कलर दिया गया है। आपको इसके बहुत सारे कलर वैरायटीज़ मिल जाएंगे, आप अपने हिसाब से कोई भी जो आपको कलर पसंद है वो खरीद लीजिए। अगर हम इसके मटेरियल की बात करें यानी कि इसके बॉडी की बात करें तो ये आपका प्लास्टिक से बना हुआ है और ये काफ़ी लाइट वेट है और जैसा आप देख सकते हो बहुत ही छोटा है, तो आप इसे ईजिली अपने पॉकेट में भी रख कर यूज़ कर सकते हो। तो इसके पीछे आपको बैटरी होल्डर मिलता है, आपको इसके अंदर दो AAA जो नॉर्मल batteries रहता है उसे डालना है। तो चलिए अब हम इसके अंदर बैटरी डाल लेते हैं। तो मेरे पास अभी दो batteries हैं, तो आप इसे डाल दीजिए और इसे भी आप डाल दीजिए। तो ये आपका रेडी हो गया, ज़्यादा कुछ झंझट नहीं है, बहुत ही सिंपल है। एक चीज़ है यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर इसका एक कवर दिया गया है। अगर मैं आपको यहाँ पर ध्यान से दिखा पाऊँ तो यहाँ पर लिखा है, आपको शायद ना दिखे क्योंकि लाइटिंग हो रहा है, तो यहाँ पर लिखा है lock while not in use. तो आप इसे क्या कर सकते हो, इसे इस तरह से ऊपर कर सकते हो। तो अब क्या होगा, अब ये यूज़ में नहीं रहेगा। जब आपको यूज़ करना है इस वाले को थोड़ा सा नीचे कर लीजिए और इसे आप यूज़ कीजिए। तो चलिए अब हम इसे यूज़ करते हैं और एक दो पैकेट्स को सील करके देखते हैं ये कैसा काम करता है। तो गाइज़ जैसा आप देख सकते हो मेरे पास एक पॉली पैकेट है, इसे ही हम सील करेंगे। तो सबसे पहले इसके अंदर हम थोड़ी बहुत चीज़ें रख लेते हैं। तो मेरे पास ज़्यादा कुछ तो नहीं है, स्टेपलर्स के कुछ पिन के पैकेट्स हैं, उसे ही हम इसके अंदर डाल लेते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो ये अंदर चला गया और अभी हम इसे सील करेंगे। तो बैटरी जैसे ही आप डालोगे ये आपका गर्म नहीं होगा। इसे गर्म करने के लिए आपको किसी भी एक सरफेस पर इसे इस तरह से रख के 5 या 10 सेकेंड्स के लिए प्रेस करना होगा, तभी जाकर ये आपका गर्म होगा। और जैसे ही आप इसे छोड़ दोगे ये आपका ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। तो अब हमको क्या करना है, क्योंकि हमें इसे सील करना है, तो आप क्या कीजिएगा, अच्छी तरह से अपने पॉली पैकेट को पकड़िए और इसे इस तरह से बीच में लाइए। आप ज़्यादा अंदर तक भी ले सकते हो, जितना आपको चाहिए रिक्वायरमेंट, जहां पर आप सील करना चाहते हो उतना सील कीजिए। और इसे थ्री या फाइव सेकेंड्स के लिए आपको इस तरह से प्रेस करना है। तो जैसे ही आप प्रेस करोगे ये आपका गर्म होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद फाइव सेकेंड्स के बाद आप इसे आराम से हल्के से खींचना शुरू कीजिए। तो जैसा आप देख सकते हो ये आपका सील भी होना शुरू हो चुका है। तो आप इसे आराम से खींचिए, ज़्यादा तुरंत ही मत खींचिएगा, अगर आप जल्दी से खींच लेते हो तो ये आपका सील अच्छे से नहीं होगा। तो आप इसे इस तरह से सील कर लीजिए। तो अब देखिए ये कंप्लीटली सील हो गया होगा मुझे लगता है। देखिए ये कंप्लीटली सील हो चुका है। हम पलटते हैं और ये देखते हैं नीचे गिरता है क्या, तो नहीं, ये कंप्लीटली आपका अच्छी तरह से सील हो गया। तो गाइज इसी तरह से आप इसे बहुत ईजिली यूज़ कर सकते हो। हमेशा एक चीज़ याद रखिए, तो आपको बस कोई भी सरफेस पर अगर सील करना है तो उसे यहाँ पर लाकर टू सेकेंड या फिर फाइव सेकेंड के लिए प्रेस कीजिए, उसके बाद ही इसे खींचना शुरू कीजिए। तो ये क्या है, ये आपका गर्म होकर खींचना शुरू हो जाए। तो जैसा आप देख सकते हो सील भी आपका बहुत ही अच्छी तरह से हो रहा है। तो जैसा आप देख सकते हो ये बीच वाला भाग भी जो है अच्छी तरह से सील हो गया। तो गाइज आप इसी तरह से इसे बहुत इजीली यूज़ कर सकते हो। आप इसे इसके अंदर बैटरी रहने दीजिए, बार-बार निकालने की ज़रूरत नहीं है। जब आप जब इसे आप यूज़ नहीं कर रहे हो आप इसे इस तरह से कर लीजिए। तो अब क्या है, ये कॉन्टैक्ट में नहीं आएगा और ये आपका गर्म भी नहीं होगा। जब आपको गर्म करना है फिर से इसे निकाल दीजिए, किसी भी सरफेस पर थ्री सेकेंड्स के लिए या फाइव सेकेंड्स के लिए प्रेस करके इसे आराम से खींच लीजिए, तो आपका जो पैकेट है वो अच्छी तरह से सील हो जाएगा। तो गाइज आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं इसी तरह के कुछ नए वीडियोस के साथ आपके सामने फिर आऊँगा। तब तक के लिए take care of yourself, bye bye.